अभी तक सभी टीवी चैनलों पे सब टीवी चैनल वाले सब मेडिया वाले अलग-अलग सर्वे करा रहे हैं कि आने वाले पंजाब चनाओं में किसको कितने वोट पड़ेंगे, किसको कितने सीटें मिलेंगी कि लगबग सभी सर्वे में आम आदमी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उबर रही है किसी में 57 सीट दिखा रहे हैं किसी में 58 सीट दिखा रहे हैं किसी किसी में 60 सीट भी दिखा रहे हैं तो ऐसे लग रहा है बस पहुंच ही गए हैं बस दो कदम और बचे हैं बस दो तिन सीट का और मसला है तो एक तो मैं अपने सारे वॉलेंटियर्ज को कहना चाहता हूं कि आखरी धक्का मार दो सारे जने और सरकार बन जाएगी और एक सभी पंजाब के लोगों से अपील करना चाहता हूं कि बस अब आखरी धक्के की ज़रूरत है आखरी पुष्ट की ज़रूरत है वोटिंग वाले दिन सारे जने जम के वोट डालना कि बस यह आखरी चीज भी सबसे निवेदन है कि यह साथ नहीं कम से कम असी सीट असी के उपर आने चाहिए तो सारे जने धक्का मारो आखरी धक्का मारो सारे वोटर्स जो है खूब जम के वोट डालो परचार भी करो अभी 20-25 दिन बचे हैं और सारे वॉलंटियर्स भी खूब मेहनत करो तो यह तो लगबगत है हो चुका कि आम आदमी पार्टी के सरकार बनेगी तो आम आदमी पार्टी का जो भी CM चहरा होगा वो पंजाब का अगला CM होगा यह भी अब लगबगत है तो आम आदमी पार्टी का CM चहरा कौन होना चाहिए अक्सर देखने में आया कि पार्टी आपने कोई अपने बेटे को बना देता है CM का चहरा cm कोई अपने बहु को बना देता है कोई अपने घरवाले को बना देता है भगवंत मान जी हमारे बहुत प्यारे हैं मेरा छोटा भाई है आम आदमी पार्टी के सबसे बड़े नेता हैं हम भी अपने कमरे में बैठके मैं तो कह रहा था कि भगवंत मान को बना देते हैं भगवंत ने का नहीं जनता से पोछना चाहिए सर भगवंत ने कहा कि जो जनता मेरे को जिम्मेदारी देगी वो जिम्मेदारी मैं पूरी करूंगा यह बंद कमरे पे सी एम का चेहरा डिसाइड करने का यह सिलसला बंद करना चाहिए सर तो मैं पहले भगवंत को ही कहूंगा कि आप अपना विचार रखो उसके बाद में रखो कि बहुत बहुत में पानी कि बिल्कुल सही क्या सीम साथ ने ते उख केंदे भी जो तेरा नाम है और डिकलियर कर देने हैं सीम बास्ते मैं के जिसर आम तोर्टे कि पार्टियां सीम लोक कंते थप दिया निकलें क्यों इत कि पांत साल को नौह निकलेयां किम यह जावे हैं jullie पार्टी दे नेतामाचों तुसी कीनु चौने हों के जुम्मेदारी जड़ी है वह बड़ी जुम्मेदारी है मुखमंत्री दी पंजाब दी वो कीनु मिले ते इनने क्या हो के पगवांति जटु चौना है क्योंके जी मैं फेर कहना के मुखमंत्री ने सुब्य दे लोकां दे तुखा सुखांच काम होना है ते जी उन्हां दी मानपसंदा चुनेया होया है ता लोकांनु एक कॉन्फिडेंस रहन दे कहां साड़ा ही बंद है असीनु अग्डे कीता है कल नू कोई किसे ने बां पढ़के रोकना भी होगे रोक सक है के पाई तेम्छ मंत्री बंद्णोंच सब्दावा ऐस है सएक नंबर प्रोकां क्यों सब्सकी नावर गी में जारी कर दितना गेत इस एम्स करके जब कॉल करके जब भर चैंप टे मैसेज करके तुसी अपना मनपसंद मोप्छ मंत्री जेरा दस सक दें ते ओरना दे डाटा कठा होगा ओदे जो रिजाल्ट काट के पड़ सामने मुख मंत्री जने पंजाब जमें के सीम साब ने क्या कि लागपग मुख मंत्री दा चेरा ही चोड़नेगे लोग कैंडिडेट में चोड़नेगे सो मैं पाटी दा पफादार यहां मेरी ड्यूटी कि चाहे कंदा दे पोस्टर चिपकॉन दी ला देती जावे में ओभी करूंगा मेरे लिए पंजाब अपॉर्ट है मिरा पंजाब ठीक होई मैं कोई बहुत बड़े बड़े शोर्ता आं मैं बहुत बड़े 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 शोर्तां हैं मुषूर यह देखके आयां सो मैंनों उन्हें जादी कोई चाहत नहीं पर हां कि सीम साभ ने मेरे तेना ज्यादा मान कीता है मेरे तेना ज्यादा विश्वास कीता है ओधी कोई कीमत नहीं सो यह नंबर जीड़ा जारी कर देता कि आगे जान करी लिए फिर द्वारा तो आज हम यह नंबर जारी कर रहे हैं 70748 70748 70748 पंजाब के लोगों से मेरी विंती है कि यह शायद भारत में पहली बार हो रहा है 1947 के बाद इतने चुना हुए आज तक किसी पार्टी ने जनता से नहीं पूछा कि हमारा सीम चहरा कौन होना जाए पहली बार आम आदमी पार्टी जनता से पूछ रही है कि भई अब सरकार बनने जा रही है हम नहीं तै करेंगे आप तै करो कि सीम चहरा कौन होना चाहिए जिसको आप कहोगे हम उसको सीम चहरा बनाएंगे इस नंबर पे आप वाटसेप कर सकते हो इस नंबर पे आप समस कर सकते हो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो और कॉल करके अपनी रेकॉर्ड आवाज चोड़ सकते हो सत्रा तारीख को पांच बजे तक शाम को ये नंबर खुला रहेगा आज तेरा तारीख है सत्रा तारीख को शाम को पांच बजे तक ये नंबर खुला रहेगा उसमें जितने भी जवाब आएंगे लोगों के जितने रिस्पॉंस आएंगे उसके आधार पे आम आदमी पार्टी अपना सीम चेहरा ऐलान करेगी उसके मताबिक पंजाब का अगला सीम तै किया जाएगा अगर आपके कोई प्रश्न है तो आप हमारी अपनी परसनल पसंद इंपॉर्टेंट नहीं है पंजाब की पसंद इंपॉर्टेंट है उसका जवाब दे दिया हम लोगों ने आज यह प्रश्न तो आपको उन्हीं से पूछना चाहिए एलेक्शन कमिशन से मैं इसका जवाब दो अर्विट जी हम यह कह सकते हैं कि बंगवनपान साथ के नाव पे पार्टी में एक रहा है लेकिन जो आपने कहा कि ऐसा पहली बार कहोगा की कोहीआज पार्टी जारै लेंके सि subject करेंगी तो वही अब जो जन्ता के पीछ पी लिसनर र्वाभ भाण निप Carol के हैं अब कह सकते हैं पार्टी उसी ही चहरे पर महर लगाएगी जो जन्ता कहेंगी मैं तो ये कहुँगा कि जनता अपना पसंदीदा सीम चुन ले कोई बाहर का होगा भगवन तो उनके घर जाके उनको लेके आएगा हमें अच्छा सीम चाहिए पंजाब के अंदर ये पार्टी वो पार्टी फलाना सारे अपने हैं तीन करोड पंजाबी अपने हैं अपने को हमें आम आदमी पार्टी हमारे लिए प्यारी नहीं है हमारे लिए देश प्यारा है हमारे लिए पंजाब प्यारा है पंजाब की तरक्की के लिए पंजाबी कहेंगे जी ये सीम होना चाहिए वो आम आदमी पार्टी का सीम चेहरा होगा हम तो बहा हम तो अब इस हमने तो इन ने तीन करोड पंजाबियों पे छोड़ लिया जो जनता कहेगी जी यह ओना चीह वो होगा हमारा अरविंद केजरीवल नहीं अरविंद केजरीवल टकर में नहीं है बिलकुल नहीं मैं समझ कि आप लोगों को शायद ये शक हो रहे हैं अरविंद केजरीवल बाहर है इस कंपिटी इस कि एक समाल है एक मिनट वो कई देर से बोल रहे हैं किसान ना कौन जी ऐसा हो रहा है क्या मंतब एनर्जी विचोल के कर सकते हैं आम अमानी पाटियू पह सुना पस्टत गर देखे हमारे लिए जैसा मैंने इसका हमारे लिए थो पंजाब इंपॉटंट है. तो अगर उस साथ लाने के लिए अगर कोई भी अगर वो करता है हमारे थो हमें कोई दिक्कत निहीं है सब को साथ आना चाहिए. जो भी आज पंजाब की तरफिर की चा रहा है अब आप थोड़ा सा जंता पर य enthali텐 रखिए कि चार दिन के बात है पांच दिन के बात है जो नतीजे आएंगे वही करेंगे अब जंता क्या कहेगी मैं क्या कह सकता हूं हम तो इतना ही कर सकते थे हमने अपने हाथ काट के हमने जनता के सामने रख दिया अब जनता तै करेगी सतरा तारीक को शाम को पांच हुज़े तक यह टेलीफोन लाइन लास्ट कोशन मेरे को किस लिए लाई डिटेक्टर टेस्ट कराने है यार मैं आप से पूछना चाहता हूँ आपको कोई सबूत दिया उन्होंने आप कौन से चैनल से हो मान लो यह कहा जाए कि न्यूज 18 का मालिक कौन है तो मान लो यह कहा जाए कि उन्होंने इतने करोड रुपे ले लिये तो आप तो यही कहोगे न जी सबूत दो मैं भी यही कह रहों सबूत तो दो तो एलिगेशन के ऊपर आप अपनी पूरी जर्नलिजम बेस कर रहे हो जर्नलिजम का मतलब होता है सच दिखाते हैं सच दिखाओ यार सबूत दिखाओ मैंने कल भी कहा था सबूत ले के आओ मैं छोड़ूंगा ने किसी को मैंने कल भी कहा था आम आदमी पार्टी के सरकार आएगी उस सरकार में प्रधान मंत्री भी सुरक्षित होंगे और पंजाब के तीन करोड़ लोग भी सुरक्षित होंगे आज पध्धान मंत्री भी असुरक्षित हैं और पंजाब के तीन करोड लोग भी असुरक्षित हैं थांक्यू सो मच